नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं मानस कुमार और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल agro info. आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं हेक्साकोनाजोल 5% इसी फंगिसाइड के बारे में। ये किन किन फंगस को कंट्रोल करता है, इसका डोज क्या है, इसे किन किन फसलों पर छिड़काव कर सकते हैं, ये कैसे काम करता है तथा इसका कीमत एवं डोज के बारे में पूरा जानकारी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं।
हेक्साकोनाजोल फंगीसाइड मुख्य रूप से sheath blight, powdery mildew, rust एवं लीफ स्पॉट को कंट्रोल करता है। यह एक सिस्टमिक ट्राईज़ोल समूह का ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगीसाइड है, मतलब यह एक साथ बहुत से फंगस को कंट्रोल करता है। यह फंगस के विकास एवं प्रजनन को अवरोध करता है, जिससे कि फंगस की वृद्धि नहीं होती तथा उसकी मृत्यु हो जाती है।
इसमें ट्रांसलमिनार एक्शन भी है, जिससे कि पत्ती के ऊपर तथा नीचे दोनों भाग में समान रूप से काम करता है। यह पौधे को दो रूप से बचाता है, पहला प्रिवेंटिव मतलब रोग आने से पहले, दूसरा क्यूरेटिव मतलब रोग लगने के बाद। हेक्साकोनाजोल फंगीसाइड को हम धान, टमाटर, आम, मिर्च, सोयाबीन आदि फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मात्रा 250 से 300 एम एल प्रति एकड़ तथा 25 से 30 एम एल प्रति पंप इस्तेमाल कर सकते हैं।
हेक्साकोनाजोल फंगीसाइड 12 से 13 दिनों तक अच्छा रिजल्ट देता है। इसकी एक लीटर की कीमत बाज़ार में 300 से लेकर 400 रुपये तक होता है। हेक्साकोनाजोल फंगीसाइड फसलों की प्रारंभिक स्टेज का फंगीसाइड है। फंगस के ज़्यादा अटैक होने पर इसका इस्तेमाल न करें।
इसमें फाइटोटॉनिक इफेक्ट होने के कारण यह पौधे को तनाव से दूर कर उसको हरा भरा तंदुरुस्त बनाता है। यह फंगस के बीजाणुओं को बनने से रोकता है तथा पर्यावरण के लिए कोई हानिकारक नहीं है। आज तक किसी भी फंगस में हेक्साकोनाजोल के प्रति कोई प्रतिरोध क्षमता नहीं देखा गया है। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर कर दें, जिससे कि ऐसी ही जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलती रहे।